हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है Dr. Asif Hussain और मैं government PG college Pratapgarh Rajasthan से में Department Of History में लेक्चरर हूँ। और आज हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं वो टॉपिक है प्राचीन भारत में मृदभांड परंपरा या Pottery in Ancient India. यदि हम Pottery की बात करें तो पहले के जो आर्कियोलॉजिस्ट थे उन्होंने Pottery को अध्ययन करना नागवार समझा था, मतलब उन्होंने Pottery जो उत्खननों में प्राप्त होती है उनको कभी अपनी अध्ययन का आधार नहीं बनाया। लेकिन सर्वप्रथम फ्लिंडर्स पेट्री नामक जो पुरातत्वविद थे उन्होंने Pottery को अपने अध्ययन का आधार बनाया और Pottery का अध्ययन करने के बाद उन्होंने पुरातत्वविदों ने यह पाया कि Pottery से हमको बहुत सारी ऐसी जानकारी प्राप्त होती है जो अन्य पुरावशेषों से प्राप्त नहीं होती है। इसके बाद Pottery का इतना महत्व बढ़ गया कि वर्तमान में Pottery को अल्फ़ाबेट ऑफ आर्कियोलॉजी कहा जाता है, मतलब पुरातत्व की वर्णमाला कहा जाता है। भारतीय पुरातत्व में यदि Pottery के अध्ययन की बात करें तो बहुत ज़्यादा समय नहीं हुआ जब इसका अध्ययन शुरू हुआ। सर्वप्रथम डॉक्टर के एन दीक्षित साहब ने अहिच्छत्र का जो एक्सकेवेशन किया था वहाँ से सबसे पहले इस Pottery को अध्ययन करना इन्होंने प्रारंभ किया था। तत्पश्चात विभिन्न पुरास्थलों पर जो उत्खनन हुआ उनके पर Pottery का अध्ययन शुरू हुआ। यदि हम प्राचीन भारतीय मृदभांडों की परंपरा की बात करें तो भारत में ऐसे बहुत सारे कल्चर हैं, सिविलाइजेशंस रही हैं जिनकी Pottery का अध्ययन हुआ है। यदि हम उनमें बात करें तो सबसे पहले आता है नियोलिथिक Pottery, नवपाषाणकालीन Pottery, उसके बाद सिंधु सभ्यता से संबंधित हड़प्पन Pottery, फिर चालकोलिथिक ताम्रपाषाणकालीन Pottery, इसके बाद आता है पेंटेड ग्रेवेयर जिसको हम शॉर्ट में पीजीडब्ल्यू कहते हैं, उसके बाद एनबीपीडब्ल्यू जिसका हम नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर कहते हैं और जिसका समय मौर्य काल तक जाता है, मौर्य काल में माना जाता है। इसके बाद रोमन Pottery माना जाता है जिसमें हम तीन प्रकार के मृदभांडों को महत्वपूर्ण रूप देते हैं, आ, मानते हैं, जिसमें रोल्टेड वेयर, एरेटाइन वेयर, एम्फोरा, जिनका समय हम फर्स्ट सेंचुरी बीसी से फर्स्ट सेंचुरी एडी तक मानते हैं। इसके बाद भारतीय कॉन्टेक्स्ट में देखें तो हम चाइनीज़ Pottery को ले सकते हैं और उसके बाद मुस्लिम ग्लेज्ड वेयर। Pottery मेकिंग जो नियोलिथिक टाइम में होता था, नियोलिथिक टाइम को हम नियोलिथिक रेवोल्यूशन कहते हैं। क्यों कहते हैं रेवोल्यूशन? इसलिए कि इस समय मानव ने सर्वप्रथम कृषि की शुरुआत करी थी, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल किया था, मतलब पशुओं को आ, आ, पालतू बनाने की कोशिश करी थी, उसने कारपेंट्री शुरू कर दी थी, उसने मृदभांडों का निर्माण शुरू कर दिया था, उसने कपड़ों को सीना और पहनना शुरू कर दिया था। इसके साथ उसने नवपाषाणकालीन मानव ने जो अपने उपकरण बनाए थे, उन उपकरणों में पैकिंग, ग्राइंडिंग और पॉलिशिंग, ये तीन महत्वपूर्ण बातें थी, जिसके आधार पर, इन सब बातों के आधार पर हम नवपाषाण काल को नवपाषाणकालीन क्रांति कहते हैं। Pottery जब बनती थी तो उसके लिए कुछ महत्वपूर्ण बातें होती थी। सबसे पहले Pottery बनाने के लिए या मृदभांड बनाने के लिए कुछ विशेष प्रकार की मिट्टी को इकट्ठा किया जाता था। उसके लिए मिट्टी अलग-अलग स्थानों से ली जाई लाई जाती थी, जिसके लिए हम सोर्सेस ऑफ क्ले कहते हैं। मतलब किसी भी प्रकार की मिट्टी का बर्तन बनाना है आपको, किस क्वालिटी का बनाना है, तो उसके लिए अलग-अलग प्रकार की मिट्टी को आपको उसमें शामिल या मिक्सअप करना पड़ेगा, तब जाके वो Pottery बन पाएगी। इसके बाद जब सोर्सेस ऑफ क्ले हो जाता था तो आपको मिट्टी को किस प्रकार से तैयार करना होता था, कितना उसमें आर्द्रता रखनी है, कितना उसमें क्वांटिटी पानी की होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, कितना उसके आ, रखना है आपको, तो ये सब इसके बाद आपका मिट्टी की तैयारी होती है। जब मिट्टी आपकी तैयार हो जाती है तो उसके लिए हम कुम्हार का चाक जिस आ, का प्रयोग करते हैं। प्रारंभ में जो कुम्हार का चाक का आविष्कार नहीं हुआ था तब हैंडमेड Pottery भी हमको प्राप्त होती है, लेकिन हैंडमेड Pottery के साथ साथ हमको व्हील मेड Pottery भी प्राप्त होती है पूरा स्थलों से। और जब व्हील मेड Pottery प्राप्त होती है तो हम जो Pottery होती है उसको दो टाइप से विभाजित करते हैं, एक तो फास्ट व्हील पर बनी Pottery, दूसरी स्लो व्हील पर बनी Pottery. और जब Pottery हमारी बन जाती है, जब उसका सा, थोड़ा सा मेकिंग हो जाती है, तो उसके बाद हम उसका सरफेस ट्रीटमेंट देखते हैं। सरफेस ट्रीटमेंट में हम उसकी स्लिप देखते हैं, उसकी पॉलिशिंग देखते हैं, उसकी पेंटिंग देखते हैं, जो उस Pottery को सुंदर बनाने के लिए बड़ी महत्वपूर्ण होती है। हम प्राचीन भारतीय मृदभांडों की बात करें तो हम सबसे पहले मृदभांडों में लेते हैं न्यूलिथिक Pottery. न्यूलिथिक Pottery हमको सबसे पहले नौ हज़ार ईस्वी पूर्व में प्राप्त होती है, मेहरगढ़ बलूचिस्तान में स्थित है वर्तमान में, और यहाँ से हमको सबसे प्रारंभिक मृदभांड प्राप्त होते हैं। इसके बाद हम लेते हैं हड़प्पन Pottery, सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित होती है, जिसका समय तीन हज़ार पाँच सौ ईस्वी पूर्व से पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व माना जाता है। हड़प्पन Pottery को हम तीन भागों में विभाजित करते हैं, पहली अर्ली हड़प्पन Pottery, दूसरी मैच्योर हड़प्पन Pottery और तीसरी late Harappan pottery. Early Harappan pottery में हमको थोड़े बहुत ग्रामीण परिवेश वाले उपकरण प्राप्त होते हैं या उसका प्रारंभिक स्वरूप मिलता है। इसके बाद मैच्योर हड़प्पन Pottery में हमको हड़प्पन Pottery की टिपिकल Pottery प्राप्त होती है, मतलब एस शेप जार, या हम कह सकते हैं हड़प्पा सभ्यता के जितने भी महत्वपूर्ण विशेषताएं थी Pottery से संबंधित, वो हमको मैच्योर हड़प्पन Pottery में मिलती है, जिनमें आप देख सकते हैं कि गोबलेट हैं, एस शेप जार हैं, परफोरेटेड जार हैं, ये सब हमको मैच्योर हड़प्पन में मिलते हैं। और लेट हड़प्पन Pottery आती है जिस समय कहते हैं हम कि सिंधु घाटी सभ्यता का पतन शुरू हो गया था, तो उनकी जो मृदभांड परंपरा थी उसमें भी हमको थोड़ी तकनीकी गिरावट देखने को मिलती है।
इसके बाद हम रखते हैं चालकोलिथिक Pottery. चालकोलिथिक Pottery में हम महत्वपूर्ण रूप दे सकते हैं आहाड़ Pottery का। आहाड़ Pottery का समय या आहाड़ सभ्यता का समय हम 1700 ईस्वी पूर्व से 1500 ईस्वी पूर्व रख सकते हैं, जो लगभग सिंधु घाटी सभ्यता के समकालीन मानी जा सकती है। और इसके इसमें जो मृदभांड परंपरा थी वो मुख्य रूप से मृदभांड परंपरा में हम ब्लैक एंड रेड वेयर ले सकते हैं, जिसके अंदर या ऊपर उसके नेक पर वाइट रंग से पेंटिंग की गई है। इसके बाद हम गणेश्वर और जोधपुरा कल्चर रखते हैं। गणेश्वर सीकर डिस्ट्रिक्ट में है और जोधपुरा जयपुर डिस्ट्रिक्ट में, और इसका समय हम रख सकते हैं कॉपर हॉर्ड कल्चर जो था rajasthan में उस समय। और वर्तमान में विभिन्न पुरातत्ववेत्ताओं ने जो सर्वे किया है, जो भी अन्वेषण किया है, उस आधार पर 200 गणेश्वर और जोधपुरा कल्चर की साइट्स हमको मिली है। और जो Pottery हमको इस समय मिलती है गणेश्वर जोधपुरा से संबंधित, उसको हम ओसीपी कहते हैं शॉर्ट में, जिसको ओकर कलर्ड Pottery कहा जाता है। और ओकर कलर Pottery हमको मुख्य प्रारंभ में सबसे पहले गंगा यमुना दोआब में मिली थी और यह मुख्य रूप से कॉपर हॉर्ड कल्चर मतलब उन सभ्यताओं से संबंधित थी जहां पर बहुत ज़्यादा मात्रा में कॉपर काम में लिया जाता था। और सबसे पहले उन्नीस सौ उनपचास ईस्वी में डॉक्टर बीबी लाल ने इसको डिस्कवर किया था उत्तर प्रदेश के राजपुर, परसू और बिसोली नामक स्थलों से। ओसीपी हमको पंजाब और rajasthan से भी मिलती है। rajasthan में जो ओसीपी मिला है वो भरतपुर, जयपुर, झुंझुनू, सवाई माधोपुर और सीकर डिस्ट्रिक्ट से मिला है। अब हम जिले वाइज बात करें rajasthan में कि कहाँ पर कौन से डिस्ट्रिक्ट में कितने साइट्स हैं, तो सबसे पहले हम सीकर को लेते हैं। सीकर में सबसे ज़्यादा ओसीपी साइट्स हैं वो हैं 82। इसके बाद जयपुर जहाँ पे 35 पूरा स्थल हैं, इसके बाद भरतपुर जहाँ पर सात हैं, इसके बाद झुंझुनू जहाँ पर सात पूरा स्थल ओसीपी से संबंधित हैं। ओसीपी में थिक Pottery और थिन Pottery दोनों प्रकार की Pottery होती थी, जिसमें jar, lid, dish, basin, pot आदि होते थे। और इसकी एक महत्वपूर्ण विशेषता यह थी कि इसके ब्लैक पेंटिंग होती थी नेक पर और इसके लोअर पार्ट लोअर पार्ट पर। और ओसीपी की हम डेट की बात करें तो डॉक्टर बीबी लाल ने हस्तिनापुर के एक्सकेवेशन के आधार पर इसका समय 1200 ईस्वी पूर्व बताया है। नसीरपुर के आधार पर इसका समय तेरह सौ चालीस ईस्वी पूर्व और अंतरंजी खेड़ा के आधार पर 1690 ईस्वी पूर्व इसका समय जाता है। इसके बाद हम पेंटेड ग्रेवेयर को रखते हैं। पेंटेड ग्रेवेयर सबसे पहले हमको अहिछत्र जो कि उत्तर प्रदेश के बरेली डिस्ट्रिक्ट में स्थित है का से मिलता है, जहां पर 1940 से 44 में तक एक्सकवेशन हुआ था। इसके बाद पीजीडब्ल्यू जो साइट्स हैं वो हस्तिनापुर, कौशाम्बी, मथुरा, श्रावस्ती, तिलपट, इंद्रप्रस्थ आदि ऐसे पूरा स्थल है जहां से हमको पीजीडब्ल्यू पीजीडब्ल्यू Pottery हमको मिलती है। इसके आ, इसमें महत्वपूर्ण बात यह है कि यह एक ग्रे Pottery होती है और इसके ब्लैक इसके ऊपर ब्लैक और डार्क ब्राउन पेंटिंग होती है। और पीजीडब्ल्यू हमको पंजाब, हरियाणा, नॉर्थ rajasthan, अपर गंगा वैली, जम्मू, मध्य प्रदेश आदि स्थलों से या आदि राज्यों के स्थलों से हमको मिलता है। और पीजीडब्ल्यू जो होती है उसको बहुत अच्छे फाइन क्ले से बनाया जाता है, वेल लेविगेटेड क्ले से बनाया जाता है, फाइन फैब्रिक है ये एक, और ये एक व्हील मेड Pottery है। हैंड कभी-कभी यहाँ पर हमको पीजीडब्ल्यू में हैंडमेड Pottery भी मिलती है। और व्हील मेड जो Pottery है उसमें दो प्रकार की Pottery हमको मिलती है, फास्ट व्हील मेड और slow wheel made. Paintings type जो इसके ऊपर जो पेंटिंग की गई है उसमें बहुत सारी पेंटिंग्स हमको मिलती है जिनमें स्ट्रेट लाइंस है, सर्कल्स हैं, हाफ सर्कल्स हैं, डॉट्स हैं, सिग्मा साइंस हैं और स्वस्तिक के निशान हमको इसकी पेंटिंग में मिलते हैं। पीजीडब्ल्यू की हम टाइम पीरियड की बात करें तो हस्तिनापुर के उत्खनन के आधार पर इसको 1100 ईस्वी पूर्व से 800 ईस्वी पूर्व रखा जा सकता है। rajasthan के आधार पर इसको 1200 ईस्वी पूर्व और कार्बन 14 पद्धति के आधार पर इसका समय हम 800 ईस्वी पूर्व से 400 ईस्वी पूर्व रख सकते हैं। और यदि औसत रूप से देखा जाए तो पीजीडब्ल्यू का टाइम पीरियड हम 1000 ईस्वी पूर्व से 600 ईस्वी पूर्व रख सकते हैं। rajasthan में जो पीजीडब्ल्यू की साइट्स हैं सबसे ज़्यादा भरतपुर में हैं, जहां पर चौंसठ साइट्स हैं। इसके बाद गंगानगर और हनुमानगढ़ को मिलाएं तो 21 साइट्स हैं। जयपुर में 17 पुरास्थल हैं, धौलपुर में 9, झुंझुनू में 4, अलवर में 2, दौसा में 1। इस टाइप से इसका डिस्ट्रीब्यूशन है, इन पुरास्थलों का डिस्ट्रीब्यूशन है। इसके बाद हम रखते हैं एनबीपीडब्ल्यू, मतलब नॉर्थ ब्लैक पॉलिश्ड वेयर, जिसका समय 600 ईस्वी पूर्व से 200 ईस्वी पूर्व रख सकते हैं। और इसको जो नाम एनबीपी नाम दिया है वो मॉर्टिमर व्हीलर ने और कृष्णदेव ने इसका नाम दिया है, क्योंकि ये सबसे पहले नॉर्थ में ही मिला था। तो इसकी महत्वपूर्ण विशेषता ये है कि ये एक पॉलिश्ड डार्क Pottery है और इसको हम मौर्यन पीरियड से बिलोंग कर सकते हैं। इसका समय हम देखा जाए तो बड़े रूप से देखें तो 800 ईस्वी पूर्व से 200 ईस्वी पूर्व के बीच में रख सकते हैं। इसके बाद हम रोमन Pottery लेते हैं। प्रथम शताब्दी ईस्वी पूर्व से प्रथम शताब्दी ईस्वी तक भारत में रोमन व्यापार काफ़ी प्रफुल्लित रहा था और इसका प्रमाण हमको विभिन्न पुरावशेषों से भी मिलता है और विभिन्न ऐतिहासिक स्रोतों से भी मिलता है। यदि हम Pottery की बात करें तो रोमन से हम हमारे यहाँ पर जो Pottery आया करती थी उनको हम तीन भागों में विभाजित करते हैं। पहला रोल्टेड वेयर, दूसरा एयरटाइन वेयर और तीसरा एम्फोरा। रोल्टेड और एयरटाइन की हम बात करें तो एक डिश नुमा Pottery हुआ करती थी, लेकिन एम्फोरा की हम बात करें तो ये एक मर्तबान होता था। विद्वान लोग या आर्कियोलॉजिस्ट लोग कहते हैं कि संभवतः इसमें यूनान या रोमन से हमारे यहाँ पर मदिरा आया करती होगी।
इस प्रकार से यदि हम देखें तो प्राचीन भारतीय मृदभांडों की जो परंपरा है एक विस्तृत परंपरा है। इस परंपरा का यदि हम दृष्टिपात करें तो नवपाषाण काल से शुरू होकर वर्तमान में आधुनिक पीरियड या मुगल काल तक जाती है। लेकिन अभी हम लोगों ने केवल इस टॉपिक पर प्राचीन भारतीय मृदभांडों पर ही बात करी है, जो हम रोमन Pottery के पर ही समाप्त करते हैं। यदि हम और आगे चलें तो इसके बाद मुगल काल की जो Pottery है वो ग्लेज्ड वेयर हो थी इसके, लेकिन चूंकि ये मध्यकाल में आ रहा है इसलिए हमने इसको शामिल नहीं किया। मृदभांड वर्तमान में पुरातत्ववेत्ताओं के लिए एक बड़ी महत्वपूर्ण वस्तु है या महत्वपूर्ण अवशेष है एक किसी भी सभ्यता के अध्ययन के लिए, किसी भी सभ्यता के महत्वपूर्ण अध्ययन के लिए। यदि हम मृदभांडों को इस प्रकार के अध्ययन से निकाल दें तो संभवतः कोई भी आर्कियोलॉजिस्ट या कोई भी पुरातत्ववेत्ता अपने अध्ययन अध्ययन को पूर्ण रूप से नहीं कर सकता, ना ही वह अपने अध्ययन का पूर्ण रूप से निष्कर्ष निकाल सकता है।